हेलो एवरीवान नमस्ते सश्रीकाल कैसे हैं आप लोग मैं हूं माही और सागत करती हूं मेरे चानल हेल्थ और टेप सिद माही में दोस्तों आज में आप लोगों के साथ एवर यूट का एक्सफोलेटिंग वाले स्क्रब आता है उसका रिवीश शेर करने वाले हूं यह वाला है दोस्तों इसका प्राइज शेल्फ लाफ इसकी है फिफ्टी ग्राम और दोस्तों इसको थोड़ा सा लेके अपना चेहरा पहले घीला करना है उसकी बास से इसको अपल निखल जाई एक वार में कंल जाए अगर आपको इंश प्रॉपर निकाल उंए तो शयुक मीद बैक नि Carmen rice को आपको क्लेबार थी गीन जोड़ान होगे ओर और उचिन जमा ही नहीं तो इस वेली करते हैं तो अगर ब्लैकेट जमाने होंगे nिकल जाएगी और डड़ सिन भी निकल जाएगी अगर आप Palな के लिए और बीज पाईस साल की पच्छी निकल जाए है लिए बहुत अच्छा क्या ओप्षन है यह वालनट में और गरता थैट लेकिन नहीं तो और आपको इतना सा लेके हलका हलका से ऐसे मसाज करना होता है दौस्तों जितना हलका मसाज अपने टीगे हडाप करेंगी हर तो बेटर अपर से सब्सक्री मToday, नहीं है भी मिलेंगे। । पफास्टे को हाट से contemporary magic for Pode करेंगे। कर देते हैं dead skin को निकाल देते हैं blackhead को भी निकालते हैं बस वही है कि आपको proper use करना पड़ता है तो teenager अगर चाहते हैं कोई अच्छा affordable range में अच्छा scrub तो यह उनके लिए better option है 20-25 तक के एच के लिए भी better option है दोस्तों quantity आपको 50 gram मिल जाती है और brand भी अच्छा है दोस्तों मुझे यह अच्छा लगा है और इस पर लिखा है कि best result के लिए आपको यह scrub हवते में दो बार यूज करना है लेकिन आप 2-3 बार तीन बार यूज कर सकते हैं ताकि आपकी skin जो ह दोस्तों आपका oil vegan का लेगा और dryness भी हटा देगा dry नहीं रहेगी skin और oil भी नहीं करेगा तो आपकी कोई भी skin type हो आप इसको use कर सकते हैं बस sensitive skin वालों को मैं नहीं recommend करती और इस पर भी नहीं लिखा हुआ यह all skin type ही लिखा है जो सभी use कर सकते हैं और मुझे यह पसंद आय बाइ बाइ टिक केर